Hey friends, welcome to my YouTube channel. <clears throat> आज मैं वीडियो बना रही हूँ हिबिस्कस की, क्योंकि पहला फूल आया है इसमें और ये मैंने कटिंग से ग्रो किया था। ये Red Hibiscus है, बट इसमें ये सिंगल पेटल वाला नहीं है, डबल पेटल वाला है। ये तो काफ़ी छोटा फूल आया है, बट अगर जैसे ज़मीन में लगा होता है तो इतना बड़ा फ्लावर खिलता है इसमें। तो आज मैंने सोचा कि इसमें पहला पहला फ्लावर खिला है, जबकि इसमें और कलियाँ आ रही हैं, तो मैंने सोचा कि एक वीडियो बनाती हूँ। और इस प्लांट को मैंने ऐसे ही, ये प्लास्टिक की केन टूट गई थी तो इसमें लगाया था और इसे मैंने कटिंग से ग्रो किया है। तो हिबिस्कस का सबसे आसान वे है कि आप अगर उसे कटिंग से ग्रो करना चाहते हैं तो कोशिश करें कि आप उसको ठंड में लगाएं, या तो ठंड में और मेनली इम्पॉर्टेंटली आप उसको रेनी सीज़न में लगाएं, क्योंकि रेनी सीज़न में आपको कुछ मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। आप उस, आपको आप टेम्परेचर भी अपने अकॉर्डिंग मिल जाता है, ऊपर से बारिश होती रहती है, तो इसमें जड़ बहुत ईजीली आ जाती है। और धूप आ गई है <laughs> तो इस तरीके से ऊपर से इसको बहुत ज़्यादा आपको खाद वाद इन सारी चीज़ों की भी ज़रूरत नहीं है। आप इसकी थोड़ी थोड़ी कटिंग करते रहें बीच बीच में, और ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। अब इससे बड़ा जिस दिन फ्लावर खिलेगा मैं आपको ज़रूर बताऊंगी, बट अभी तो ये थोड़ा छोटा सा ही है, पहला फ्लावर है ये। अब मैं इसे यूज़ करूँगी पूजा में, मंदिर में चढ़ा दूँगी। और आप देख रहे हैं इसमें बहुत सारी कलियाँ आ रही हैं छोटी छोटी, ये देखो। और ये ये मतलब लगा हुआ है तो अच्छे इसकी इसमें अच्छा मैंने खाद डाला है गोबर का, तो इसमें जो पत्तियां हैं आप देखो कितनी हेल्दी पत्तियां हैं। इस तरह अगर आप मिट्टी चेंज करते रहें पौधों की थोड़ी थोड़ी ऊपर साइड से ही, और उनको खाद देते रहें तो वो बहुत अच्छा रिजल्ट देते हैं। बाकी या दैट्स इट फॉर टुडे. अब नेक्स्ट टाइम अगर मैं कोई कटिंग ग्रो करूँगी तो मैं ज़रूर उसका वीडियो बनाऊँगी, क्योंकि मैं आप लोगों को बोलती रहती हूँ कि मैंने कटिंग से ग्रो किया है, बट मैंने आपको एक बार भी बताया नहीं कि मैं कैसे कटिंग लगाती हूँ और कैसे वो ग्रो कर जाते हैं। तो नेक्स्ट टाइम मैं श्योरली एक वीडियो बनाऊंगी जिसमें आपको कटिंग ग्रो करते हुए बताऊंगी। तो या दैट्स इट फॉर टुडे. अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.